दिवाली तो चली गई, लेकिन अपने पीछे पॉल्यूशन छोड़ गई। दस ऐसे पौधे जिनसे आप अपने घर की हवा को कर सकते हैं शुद्ध, चलिए बताता हूँ। पहला प्लांट है ये जीजी। धूप नहीं आती है ना, आपको शेड में पौधा ग्रो करना है तो ये जीजी परफेक्ट है। ये एक indoor hardy shade loving plant है। शाइनी इसकी लीफ होती है और ये आपके घर में भी शाइन बिखेरता रहेगा। इसे आप कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। मैंने खुद इसे कटिंग से ग्रो किया था, साथ ही साथ इसे आप सिंगल पत्ते से भी ग्रो कर सकते हैं। तो फटाफट इसे आप अपने घर में ग्रो कर लें। इसलिए इसका दूसरा प्लांट है सभी का फेवरेट, ये रबर प्लांट। शाइनी इसकी पत्ते होती हैं, पत्तों का साइज भी बड़ा होता है। इसे आप कटिंग से तो ग्रो कर ही सकते हैं। इस तरह की कटिंग लेकर वेल ड्रेन सॉइल में दबाइए। इसके अलावा पत्तों को हटाकर एयर लेयरिंग से भी आप इसे तैयार कर सकते हैं। एट इंच के पॉट में मैंने इसे ग्रो किया है, वन ट्वेंटी रुपीज़ में परचेस किया था। इसलिए इसका तीसरा प्लांट है बहुत ही सुंदर एग्लोनिमा। बहुत सारी कलर वेराइटीज़ में आता है। नर्सरी में थोड़ा सा महंगा मिलता है, टू हंड्रेड रुपीज़ तक की रेंज में ये चला जाता है। छोटे कंटेनर में लंबे समय तक रह जाता है। एक प्लांट नर्सरी से परचेज करके लाएंगे तो डिवाइड करके और कटिंग से ग्रो करके काफ़ी सारे आप इसके बना लेंगे। जब पौधा लंबा हो जाता है तो छोटी-छोटी कटिंग लेकर बहुत सारे बना लीजिए। इसलिए इसका अगला प्लांट है ये सिंगोनियम। बहुत सारी कलर वेराइटीज़ में आता है। कटिंग से बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाता है। डिवाइड करके भी आप इसे ग्रो कर सकते हैं। छोटे कंटेनर में भी लंबे समय तक रह जाता है। और अगर आप मेरा ये वीडियो देख रहे हैं तो, तो ये आपके गार्डन में होगा ही। बहुत ही कॉमन प्लांट है। नर्सरी में ट्वेंटी से थर्टी रुपीज़ तक मिल जाता है। इस कंटेनर में मैंने इसे ग्रो नहीं किया है, वो तो देखने पर ही पता चल रहा है। दरअसल इस कंटेनर को जब मुझे ब्राइट इनडायरेक्ट सनलाइट में रखना होता है तो वहाँ पर मैं इसे रख लेता हूँ, नहीं तो छत पर ऐसी एरिया में रखता हूँ जहाँ पर मॉर्निंग की धूप आती हो। देख सकते हैं एक छोटू सा बेबी प्लांट आ रहा है। इनके रूट से नए नए प्लांट बनते रहते हैं और जब ये बहुत ज़्यादा लेगी हो जाता है, इतनी हाइट पर आ जाता है, तो मैं इसे कटिंग से भी ग्रो कर लेता हूँ। और साथ ही साथ मैंने इसे बहुत बड़े-बड़े कंटेनर में भी लगाया हुआ है जहाँ पर ये हेल्दी ग्रो कर रहा है, पत्तों का साइज़ भी बड़ा है, बहुत सारी वेराइटीज़ में मिल जाता है। और टेन से ट्वेंटी थर्टी रुपीज़ की रेंज में कॉमन वेराइटी का जो सिंगोनियम होता है वो इजीली मिल जाता है। और इसमें इस तरह के एरियल रूट्स आते हैं, इसलिए कटिंग से भी ये बहुत ही ईजिली ग्रो हो जाता है। तो कहीं पर भी देखने को मिले तो ले आइएगा। स्पाइडर जैसा दिखने वाला ये स्पाइडर प्लांट बहुत ही हार्डी शेड लविंग प्लांट होता है। मॉर्निंग की धूप में भी ये अच्छे से सर्वाइव कर जाता है। एक पौधा लाएंगे तो एक से सैकड़ों बना पाएंगे, ये इतना हार्डी प्लांट होता है। ये खुद कटिंग से ग्रो किया हुआ है। कैसे ग्रो किया है अभी मैं आपको बताऊंगा। फिलहाल देख सकते हैं छोटे कंटेनर में लगा हुआ है, तो छोटे कंटेनर में भी ये लंबे समय तक रह जाता है। ये है इसका मदर प्लांट, देख सकते हैं बहुत ही हेल्दी ग्रो कर रहा है। और इसमें इस तरह के आते हैं रनर्स, जिसमें बहुत सारे बेबी प्लांट बनते हैं, रूट्स भी इनमें होती है, तो बहुत ही ईजिली ये ग्रो हो जाता है। बहुत सारी वेराइटीज़ में भी आता है। ये कॉमन वेराइटी का है, नर्सरी में टेन से ट्वेंटी रुपीज़ की रेंज में ये ईज़िली मिल जाता है। तो अगली बार आपको कहीं पर देखने को मिले तो ज़रूर ऐड करिएगा इस पौधे को अपने गार्डन में। सॉन्ग ऑफ इंडिया, ये भी बहुत सारी वेराइटीज़ में आता है और बहुत ही हार्डी प्लांट होता है। लगभग एक साल पहले मैंने इस छोटे से कंटेनर में इसे ग्रो किया था, तब से ये इसी कंटेनर में ग्रो कर रहा है। फोर्टी रुपीज़ में मैंने इसे परचेज़ किया था। इस तरह की कटिंग लेकर आप इजीली ग्रो कर सकते हैं। नर्सरी से भी आप फिफ्टी रुपीज़ में पॉली बैग में इसे परचेज़ करके ला सकते हैं। आपके गार्डन में ये है या नहीं कमेंट करके बताइएगा। इस लिस्ट का अगला प्लांट है ये मनी प्लांट। देख सकते हैं बहुत सारी वेराइटीज़ में आता है। कटिंग से इजीली ग्रो हो जाता है, छोटे कंटेनर में भी लंबे समय तक रह जाता है। Indoor shade loving air purifying plant होता है। हवा शुद्ध करने वाले प्लांट की लिस्ट में अगला प्लांट है ये मॉन्स्टेरा। वैसे कॉमन नाम इसका मॉन्स्टेरा है और भी नामों से इसे जाना जाता है। मैंने इसे कटिंग से ग्रो किया था, नर्सरी में फिफ्टी रुपीज़ तक की रेंज में मिल जाता है। कटिंग मिले तो कटिंग से ही ग्रो कर लीजिएगा। इस लिस्ट का अगला प्लांट है ये ड्रेसिना। बहुत ही हार्डी प्लांट होता है, कटिंग से ईजिली ग्रो हो जाता है। नर्सरी में फोर्टी से फिफ्टी रुपीज़ की रेंज में आसानी से मिल जाता है। तो आप इसे चाहे तो कटिंग से ग्रो करें या नर्सरी से ही परचेज़ करके ले आइए। स्नेक प्लांट, ये तो आपके पास होगा ही, फिफ्टी रुपीज़ तक की रेंज में मिल जाता है। कटिंग से भी ग्रो कर सकते हैं। इस तरह की वेरीगेटेड प्लांट को अगर आप कटिंग से ग्रो करेंगे तो उसमें वेरीगेशन नहीं आएगा। शफलेरा बहुत ही सुंदर ये प्लांट होता है, काफ़ी सारी कलर वेराइटीज़ में आता है। कटिंग से आप इसे इजीली ग्रो कर सकते हैं। बेस्ट सीज़न कटिंग से ग्रो करने का होता है रेनी सीज़न। तो ये तो वेरिएशन वाला है, फिफ्टी रुपीज़ तक की रेंज में ये मिल जाता है। हमने खुद इसे फिफ्टी रुपीज़ में परचेज़ किया था। आप चाहे तो कटिंग से भी ग्रो कर सकते हैं। बारिश के सीज़न में आप इसे कटिंग से ज़रूर ट्राई करिएगा। और ये है शफलेरा की नॉन वेरीगेटेड वेराइटी। तो ये थे वो पौधे जो कि आपकी घर की हवा को करेंगे शुद्ध। इन्हें आप ब्राइट इनडायरेक्ट सनलाइट में रख सकते हैं, यानी कि जहाँ पर डायरेक्ट धूप इस पर ना पड़ती हो, लेकिन रोशनी भरपूर होनी चाहिए। आप चाहें तो इन्हें घर के अंदर बल्ब की रोशनी में भी रख सकते हैं, लेकिन तब शर्त एक होगी कि आप 10 से 15 पौधे इस तरह के बना लीजिए और जब भी आप घर के अंदर रखते हैं तो उन्हें एक हफ्ते के लिए घर के अंदर रखिए और दूसरे हफ्ते उन पौधे को निकाल कर बाहर ब्राइट इनडायरेक्ट सनलाइट वाले एरिया में रख लीजिए और उसकी जगह पर दूसरे पौधों को आप घर के अंदर रखिए। फिर इसी तरह से हफ्ते में पौधे को चेंज करते रहिए और घर की, अपने घर के अंदर की हवा को भी शुद्ध बनाते रहिए। तो कैसा लगा आपको मेरा ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा इस तरह के वीडियोस को देखने के लिए। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी गार्डनिंग।